नमस्ते दूस्तो यह हमारा registered farming का दूसरा वीडियक पहले वीडियो में डिसकस किये थे कि हम लोग कितना stuff in density रखे और साथ में कितना water depth रखे ताकि हमलोग का culture जो अच्छा से अच्छा निकल पाहे इं दूसरे वीडियो इसके हिसा आपको फीड कराना होता है ता है एकक्य है कितने टाइम स्ट जग जय पूलरी होता अगर आपकी मचली छोटी होते हैं अपको तैम्श को बहुत ज़िद करने का सूरा कराना है यह आपकोрणा बहुत हज़िल धा जैसे कि मैं आपको बता दूँ सूरज निकलने के बाद फीड्ञ हमेशा करा। और सूरज ढूबने के पहले ही आप feeding कराएं और गर्मी के दिन में बहतर होगा कि दोफ़र में feeding को ignore करें क्योंकि जो उपर का पानी का temperature होता बहुत ही गरम होता है उस ताइम पे अगर आप feeding कराएंगे तो मचली को blood health में problem होगी और digestion उनका slow down हो जाएगा और साथ में आपकी मचली आच्छा growth नहीं करेंगी तीसरा parameter जो होता right quantity right quantity मतलब कितना percent आपके मचली को body weight के हिसाब साब को feed देना initial days में hatcheries में हम लोग 10-15% तक मचली को feed कराते हैं पर जो आपकी मचली है कौन से size किया उस हिसाब साब को feed कराना है आप अपने company जिस company का भी feed खिलाते हैं याखि आप खुद बनाते हैं तो ensure करें कि कौन से मचली के stage में कितना percent protein कौन से size का protein और इतना percent में feed को देना है मचली को ताकि एक feed और जो मचली का एक relation बना रहा है जिससे आपको कम से कम FCR और जाद से जादा growth मिलेगा इसके बाद से हर एक company का अपना अलग-अलग data होता है वो काफी सारा R&D करने के बाद decide करते हैं इस stage में इतना amount protein हम देंगे अपने feed का और इतना percent देंगे तो मचली का सबसे अदा growth मिलेगा तो एक repotrated company से आप लोग feeding chart जरूर लें और साथ में कितना percent feed कराना है कौन से days में, किस-किस size का करना है और कौन सा feed select करना है यह सारी details आप लेने के बाद ही feed company का feed लेना स्टार्ट करें चौतहार जो होता right way of feeding right way of feeding बहुत ही ज़रूर है, मचली का size variation जब होता है छोटा बड़ा होता है सबसे ज़्यादा feeding का तरीका गलत होने के वाज़े से होता है तो उस टाम पर आप ensure करें कि जो feed आप दे रहा है मचली को ज्यादा से ज्यादा दूर में आप spread करके दें उसके बाद से जब spread करके ज्यादा दूर में आप देंगे तो जो suitor मचली होती या फिर जो dominant होती है जो छोटी मचली को खाने नहीं देती हैं फीडिंग में ज्यादा aggression दिखाती है वो over feed कर लेती है जो छोटी मचली आप की होती है जो उन्हें फीड नहीं मिल पाता है जिसके वाज़ासे बहुत ज़्यादा कमज़ उयाती है या तो बीमार पढ़ जाती है या तो रिकेट्स हो जाती है तो ज़्यादस ज़्यादा दूर पर आप य॰िएध कर in the weed को ते पहलें यहां पर बाकि सारे दूर पर आप य॰ित करें इए कंजिया में तरहां काटा हों देंगे ज़्यादा पर शेया कंवा य॰िए स्पांड़ी में फीर्णा काता पहें से शॉन tulis diaggi categorization में आए वो बहुत सारा feed खा लेती है most of the fish अभे Aegchis और नीचे की सूर्ठी मिलता है कि अभी होगी को फेड कर नहीं प्रिजिकै trainings में फीद नहीं को की बिलेटा मिलता है अभाषीms करें थाफ में था पर यहां था रहा है धा था चाहिए से दुसरे फीड में सिफ्ट करने में उन्हें दिक्कत ना है तो यह चार आर के प्रिंसिपल है हमेशा से यादर के चाहे जो भी मचली हो आप हर एक मचली में फॉलो होता है जिससे आपको कम से कम FCR मिलेगा ज्यादस ज्यादा ग्रोथ मिलेगा पर आपका पूरा जो प्रोड कमपनी बहुत सारे R&D करने के बाद करते हैं कि कितना पर्सेंट फीड देना कितना पर्सेंट प्रोटीन वाला फीड देना और साथ में कितने टाइम्स देना है तो आप एंस्योर करें कि आप अपने कम्पनी का जो चार्ट है उसको फॉलो कर रहे हैं तब ही आपको बहतर कि अब फीड खिलाने से आपको अच्छा ग्रोथ मिलता है इसके लिए आपको लिवर टॉनिक और ग्रोथ प्रमोटर खिलाना पडता है यह दोनों चीज आपको रेगूलर नहीं देना होता अपको हबते में 2-3 दिन या फिर उससे भी कम देना होता इस कमपनी का आप लोग लेए उसे एसे इंस्यूर करें की हपते में कितने दिन देना याँ वीकली देना एक एक बीक करके, अल्टरनेट में देना है तो ensure कर अपने company से किस parameter पर हमें और कितना amount of feed में इसको mix करना है तीसरा जो सबसे important चीज होता है आप लोग हमेशा से use करें gut providing एक अच्छे company का gut providing लिए उसमें आपको क्या मिलेगा gut providing दो चीज करता है एक चीज आपके जो digestion system होता उसको improve करता है जिसके वाज़से pangasis मचली जो होगी इसका जो nutrition absorption value होगा ज्यादा improve होगा जिसके वाज़से उसको अच्छा growth मिलेगा दूसरा चीज जो gut providing करता है यह immune system को boost करता है जिसके वाज़से आपके मचली जोती है उसे बीमारी से लड़ने का ताकत मिलता है जिसके वाज़से आपका disease का जो risk होता आपके culture में वो कम हो जाता है तो यह आज का पूरा वीडियो था दोस्तों इसके बाद के वीडियो हम लोग डिसकस करेंगे मचली को वीमारी से कैसे बचाएं मचली का जो last में हम लोग sell out करेंगे उसके economics के बारे में बात करेंगे और